नमस्कारम सद्गुरू सद्गुरू पंजभूत यानि पांच तत्वों में एक तत्व आकाश यानि स्पेस है आपके एक यूट्यूब वीडियो में मैंने आपको इथर के बारे में बात करते सुना है आपने आकाश या स्पेस को इथर कहा है अभी टाइम ट्रावल के बारे में बात करते हुए भी आपने स्पेस का जिक्र किया है तो इस इथर और आकाश में मैं कन्फ्यूज हो गया हूँ मुझे खुशी है कि आप कन्फ्यूज हैं क्योंकि कन्फ्यूजन उन बेवकूफी भरे निश्कर्सों से कहीं बहतर है हाँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप हमेशा खोच करते रहें किसने नहीं कहा कि आकाश स्पेस है हमने कहा कि आकाश एथर है ये सटीक अनुवाद नहीं है, मगर काफी हद तक ठीक है एथर स्पेस नहीं है इथर अस्तिप्त का एक ऐसा आयाम है जो सुक्ष्म है जब हम कहते हैं स्पेस तो हम काल या अनस्तिप्त के बारे में बात कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं शी व के बारे में वो जो नहीं है जब हम कहते हैं आकाश तो हम उसके बारे में बात कर रहे हैं जो है आप यहाँ एक इनसान के रूप में है यहाँ स्थूलता से सुक्षमता तक पहुँचने के बहुत से स्तर मौजूद है अगर आपको कब्ज है तो आपके अंदर अभी भी कुछ स्थूल है इसके उपर शरीर के कुछ ज्यादा सुक्षमता पहलू मौजूद है उसके उपर फेफणों में भरी हुई हवा है उसके उपर दिमाग है, विचार, भावनाएं और तमाम चीजे है साथ ही जीवन अंदर बहार होता रहता है इसमें आकाश भी शामिल है जल है, भौतिक पदार्थ है, हवा है, तापमान है, अगनी है और आकाश है यह सभी इसका हिस्सा है उसे समझने की कोशिश मत कीजिए, बस इसे जान लीजिए क्योंकि यह अपने आप में एक छोटा ब्रहमांड है तो अगर आप इसे अच्छे से जान लेते हैं, तो आप उसे भी जान लेंगे क्योंकि आज इसके बारे में कोई सवाल नहीं रहा योग में हम हमेशा से इसकी बात करते रहे हैं मगर आज मौडन फिजिक्स भी बात कर रहा है सन रचना के सिधान्त के बारे में इसमें बताया गया है कि ब्रहमांड की मूल सन रचना चाहे वो एक अनू हो या पूरा ब्रहमांड इसके डिजाइन मूल रूप से एक जैसी ही है आप एक इनसान के रूप में इस आकार में हैं जेंगूर, केंचुवा, पक्षी, रेंगने वाला कोई जीव अब सभी की फंडमेंटल डिजाइन एक ही है अनू से लेकर ब्रहमांड तक हर चीज की मूल भूट डिजाइन एक ही है ये डिजाइन अलग-अलग रूपों में कैसे विक्सित होती है उसके जटिलता और बारीकी अलग-अलग होती है आपकी बनावट, किसी अमीबा की बनावट से कहीं ज्यादा जटिल और बहतर है मगर मूल भूट बनावट फिर भी एक ही है सिर्फ जटिलता बढ़ रही है तो आप ब्रहमांड को देखने की कोशिश ना करें क्योंकि आप किसी ऐसी गैलरी में नहीं बैठें जहां से बैठ कर पूरा ब्रहमांड नजर आ जाए ऐसी कोई जगा नहीं है जहां बैठ कर आप ब्रहमांड को देख सकें असल में आप अपने अंदर घटित होने वाली चीज़ों के अलावा किसी भी चीज़ को नहीं देख सकते भले ही आप टेलिस्कोप से किसी तारे को देखें वो तार आपको वैसा ही दिखता है जैसी उसकी छवी आपके मन में बनती है है ना? हाँ? आप किसी भी तारे को नहीं देखते यही वज़ा है कि आपको वो तारे दिखाई देते हैं जिनका असल में अस्तित्व ही नहीं है कई तारे जने आप देखते हैं उनका अस्तित्व ही नहीं है मगर आपके मन में उनकी एक च्छबी बनती है इसलिए आप उन्हें जानते हैं दूसरे शब्दों में आप अनुभव कर सकते हैं सिर्फ इसका या ये एक लोता दर्वाज़ा है जिसके माध्यम से आप किसी चीज़ का अनुभव कर सकते हैं चाहे आप खाये जाने वाले भोजन का अनुभव करना चाहते हैं, या सांस में जा रही हवा का, या अपने आसपास के लोगों का, या दुनिया का या ब्रहमांड का, आप उसका अनुभव सिर्फ उसी तरह कर सकते हैं, जिस तरह ये है. अगर ये बिलकुल स्पष्ट है तो आप उसे उसके असली रूप में देख पाएंगे अगर इसने बहुत से रूप और आकार अपना लिये हैं तो आप उसे उतने ही अलग-अलग रूपों में देखेंगे इन दिनों मेरे खयाल से आईने ज्यादतर समतल हो गए है शायद अभी भी अगर आप कोई सस्ता आईना खरीदें तो आप ऐसे दिखेंगे लेकिन अगर आप कुछ खास तरह के कौंकेव मिरस खरीदें तो आप एक ही दिन में अपना वजन कम कर सकते हैं आप उसके सामने खड़े होईए आप बिल्कुल छड़ी की तरह दिखेंगे तो आईने आप जो हैं उसके अलग-अलग छवियां दिखाते हैं मान लीजे कि आपने हमेशा आपना चेहरा दिखा है थोड़े टेड़े मेड़े आईने में थोड़े समय बाद आप मान लेंगे कि आप ऐसे ही दिखते हैं हाँ या ना हाँ या ना आपको लगता है कि आप ऐसे ही दिखते हैं क्योंकि आपने हर दिन खुद को देखा और आप ऐसे ही दिखाई दिए और आपको लगता है कि आप ऐसे ही दिखते हैं इसी तरह आपको लगता है कि दुनिया ऐसी दिखती है क्योंकि आपके मन में उसकी ऐसी ही छेवी बनती है अगर आप इस मन को एक ज्यादा शुद्ध सतह के रूप में विक्सित कर सकें जिससे उसमें बिलकुल हल चलना हो वो पूरी तरह समतल दर्पन बन जाए उसके बाद वो हर चीज़ को उसके असली रूप में दिखाएगा मगर उल्टा आईने में सब कुछ उल्टा होता है तो आपके अंदर उसका रूप बिगाड़े बिना उसे सुधारने की बुद्धी होनी चाहिए देखे, ज्यादा तर लोग एक दोसे को भी ठीक से नहीं पलट सकते अगर वो दोसे को पलटने की कोशिश करते हैं वो कुछ ऐसा बन जाएगा एक तरह की स्किल की ज़रूरत होती है किसी चीज को उसका आकार बिगाड़े बिना पलटने के लिए यही समस्या हमारे मन की भी है एक बात तो यह कि उसमें तरंगे उटती है या तूफान आते हैं आपने अपने मन को जैसा भी रखा हो मगर तरंगे तो निश्चित रूप से उटती हैं आप दुनिया को तरंगो वाले आईने में देख रहे हैं और यह इस तरह देख रही है और ज्यादा तर लोगों ने इसे पलटने की कोशिश भी नहीं की है क्योंकि उन्हें लगता है कि यह ऐसा ही है जब आप इसे पलटना चाहें तो एक स्तर की स्किल की जरूरत होती है इसका रूप बिगाड़े बिना पलटने के लिए तो आपकी दो समझ से आएं पहली यह कि आपको आईने को समतल बनाना है ताकि उसका रूप न बिगड़े और अब उससे बड़ा काम यह कि उसको इस तरह से पलटें की पलटते समय उसका रूप न बिगड़े आपके जीवन में अभी तक हम वहां नहीं पहुंचे है पहला काम है मन की सारी विकृतियों को साफ करना हम अभी भी उसी पर काम कर रहे है क्या यह हवा आपके जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो लोग कुछ नहीं कह रहे हैं हम आपका गला घोटने वाले है आपका जीवन यहां हर जगा पहला हुआ है यह भौतिक है इस भौतिकता में भी स्थूलता और सुक्ष्मता के कई स्तर है है ना शरीर में बहुत सारे स्थूलतत्व है शरीर में बहुत सारे सुक्ष्मतत्व भी है विचार है, भावनाय है, सांस में ली गई हवा है या दूसरे शब्दों में जीवन हमेशा एक जबरदस थूलता से लेकर कई सुक्षमताओं तक होता है आपके जीवन की सुक्षमता आपके फैलाओं पर निर्भर करती है आपके पंक जितनी दूर तक फैलेंगे, उतनी सुक्षमता संभव होगी तो अब, जिसे हम आकाश कह रहे हैं, वो जीवन का एक सुक्षम आयाम है अगर हम आकाश को बाहर निकाल लें, तो आप जिन्दा नहीं रह पाएंगे अगर हम इस हॉल से सारी हवा बाहर निकाल लें, तो आप जिन्दा नहीं रह पाएंगे हाला कि आप इसे देख नहीं सकते लेकिन ये आपके बालों से ज्यादा महतुपूर्ण है माफ कीजिए क्योंकि ज्यादा खर्च दुनिया में बालों की देखभाल के लिए बहुत पैसा खर्च किया जाता है निश्चत रूप से दिमाग की देखभाल से ज्यादा देखे हम किन चीजों को महत्तू देते हैं अगर आप अपने सारे बाल नोच लें तब भी आप जी सकते हैं अगर मैं आपके कान काट दूँ या आपकी नाक काट दूँ तब भी आप जी सकते हैं अगर मैं इस हवा को खीच लूँ, जिसे आप देख भी नहीं सकते, ज्यादा तर समय आप जागरूग भी नहीं होते कि हवा है भी या नहीं, अगर मैं इस हवा को खीच लूँ, तो आप एक पल के लिए भी जिन्दा नहीं रह सकते हैं, है ना, अगर हम आकाश को खीच कर नि तो मंदर का पिछला हिस्सा, जहाँ शायद जातर लोग जाते ही नहीं, क्योंकि मेरा ध्यान हमेशा कोनों की तरफ जाता है, बाकी लोग देवी के दर्शन करके खुश हो जाते हैं। लेकिन अगर आप इन मशीनों को उड़ाते हैं, तो इस ग्रह का एथर डिस्टर्ब हो जाएगा। अगर यह आकाश को डिस्टर्ब करता है, आकाश से उनका अर्थ अंतरिक्ष्य स्पेस से नहीं है। अगर आप आकाश को डिस्टर्ब करते हैं, तो लोगों के जीवन में शा परशांत होने पर मानसिक परिशानियां बहुत बढ़ जाएंगी। मुझे लगता है कि आप इसका एक जीता जाकता हो दारन। मेरे ख्याल से मनोच कुमार की एक पुरानी फिल्म थी जिसका नाम था शोर, धेर सारे हवाई जाहाज और उनके कारण इतना डिस्टर्बंस पैदा हो रहा था और उन्हें खुशे होई कि एक दिन उनके कानों के परदे फट गए। ऐसा कुछ हुआ था। तो अगर हम आकाश को बाहर खींच लें तो ये भौतिक शरीर एक पल भी नहीं टिक पाएगा। तो जब हम आकाश कहते हैं, तब हम पाँच तत्वों की ही बात कर रहे हैं। जैसे धर्ती है, जैसे पानी है, जैसे हवा है, जैसे अगनी है, हम पाँच तत्वों के एक और आयाम के बारे में बात कर रहे हैं। तो आकाश को निर्वात या स्पेस न समझें। कर रहे हैं।